Radio Khanchi 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
This is Amrit Kumar, guest faculty, CPPS, Ranchi University, Ranchi. आज हम लोग कंप्यूटर का एक टॉपिक सीपीयू के बारे में जानेंगे। पिछले कुछ एग्जामिनेशन में सीपीयू से रिलेटेड एक क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है, वो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। What is the full form of CPU? CPU का पूर्ण रूप क्या है? I hope आप सभी लोग इसका आंसर जानते होंगे। आंसर है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। यह कंप्यूटर में लगे बाकी चिपों की तुलना में ज़्यादा पावरफुल होता है। यह बाकी सभी चिपों को कंट्रोल करता है एंड दूसरे हार्डवेयर्स को भी कंट्रोल करता है, उन्हें मैनेज करता है। किसी भी डेटा को जब हम लोग इनपुट करते हैं तो इनपुट करने के लिए हम इनपुट डिवाइसेस का इस्तेमाल करते हैं। उस डेटा को इनपुट करने के बाद वह डेटा प्रोसेस होता है एंड प्रोसेस होने के बाद वह आउटपुट के रूप में हमें मिलता है। आउटपुट के लिए हम लोग आउटपुट डिवाइसेस का इस्तेमाल करते हैं। तो वह डेटा प्रोसेस कहाँ होता है? जहाँ पर से वह प्रोसेस होकर के इंफॉर्मेशन में तब्दील होता है। इस डेटा को प्रोसेस करने का काम सीपीयू के द्वारा किया जाता है। मतलब सीपीयू वह चिप है जो डेटा को इंफॉर्मेशन में बदलने का काम करता है। सीपीयू को कुछ और नामों से भी बुलाया जाता है, जैसे brain of the computer, microchip, microprocessor इत्यादि। सीपीयू को लॉजिकली तीन भागों में बांटा जाता है। पहला एएलयू, दूसरा सीयू, तीसरा एमयू। ये नंबर्स आगे पीछे हो सकते हैं। एएलयू, इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन ये आता है, what is the full form of ALU? ALU के दो फुल फॉर्म हैं। पहला अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, दूसरा अरिथमेटिकल लॉजिकल यूनिट। आप बीच में एंड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे अरिथमेटिकल एंड लॉजिकल यूनिट, ये भी सही है। सीयू का फुल फॉर्म क्या है? Control unit. MU का फुल फॉर्म क्या है? Memory unit. ये तीनों के कॉम्बिनेशन को ही हम लोग सीपीयू कहते हैं। Now role of ALU, CU and MU. ALU, CU और एमयू के द्वारा क्या किया जाता है? So number one, ALU, it processes all the arithmetical and logical data. जितने भी अरिथमेटिकल और लॉजिकल डेटा होते हैं उन सभी को प्रोसेस करने का काम एएलयू के द्वारा होता है। It means arithmetical and logical दोनों ही कामों को एक एएलयू ही कर देता है। अरिथमेटिकल से तात्पर्य है कि Plus, minus, multiplication etcetera. Logical कहने का मतलब है greater than, less than, if, else etcetera. क्योंकि कंप्यूटर में दो ही तरह के डेटा को एंटर किया जाता है, या तो वो अर्थमेटिकल डेटा होते हैं या लॉजिकल होते हैं। तो देखा जाए तो एएलयू ही लगभग सारा काम कर रहा है। इस वजह से एएलयू को एक और नाम से भी बुलाया जाता है। एएलयू को ही कहा जाता है heart of the computer. Number two, CU, control unit. जैसा इसका नाम है इसी तरह से ये काम भी करता है। It controls and manages all the hardware components of computer. Computer के सारे हार्डवेयर कंपोनेंट्स को यह कंट्रोल एंड मैनेज करता है। ये सिर्फ इतना ही वर्क नहीं करता, एक और इंपॉर्टेंट वर्क ये करता है। It converts actual data into binary form and binary data into actual form. यहाँ एक्चुअल फॉर्म डेटा का कहने से वह फॉर्म है जिस फॉर्म को देखकर यूज़र मतलब हम लोग समझते हैं एंड उसे कन्वर्ट करता है बाइनरी में। It means जिसे कंप्यूटर समझता है और कंप्यूटर समझकर जब प्रोसेस करता है वो रिटर्न अगेन बाइनरी में ही करता है। पुनः उस डेटा को बाइनरी से एक्चुअल फॉर्म में लाता है ताकि हम लोग उस आउटपुट को देखकर पढ़कर समझ सकें। तो सीयू ही वह यूनिट है जो डेटा को बाइनरी फॉर्म में एंड बाइनरी से एक्चुअल फॉर्म में कन्वर्ट करता है। And at the last number three, MU, memory unit. It stores only processing data. यह सिर्फ प्रोसेसिंग डेटा को ही स्टोर करता है। प्रोसेसिंग डेटा कहने का मतलब वह डेटा जो प्रोसेस करेंटली हो रहे हैं सिर्फ उन्हें ही स्टोर करता है। आप किसी डेटा को किसी पेन ड्राइव से या कॉम्पैक्ट डिस्क से या डीवीडी से कॉपी करके लाकर अपने कंप्यूटर में जब रख देते हैं, परमानेंटली स्टोर करते हैं, तो वह एमयू में स्टोर नहीं होता। जब डेटा प्रोसेस सीपीयू के द्वारा हो रहा हो सिर्फ उसी दौरान ही एमयू में स्टोर होता है। एमयू में डेटा को परमानेंटली स्टोर नहीं किया जा सकता है। एमयू में डेटा को स्टोर करने के लिए डिफरेंट टाइप्स ऑफ रजिस्टर्स का इस्तेमाल किया जाता है, जिनके बारे में हम लोग मेमोरीज में पढ़ेंगे। अभी के लिए फ़िलहाल हम लोग यह जानेंगे कि MU can stores only processing data. MU सिर्फ और सिर्फ वैसे डेटा को स्टोर करता है जो करंटली अभी प्रोसेस हो रहे हैं। तो ये थे तीन भाग सीपीयू के।
A L U, C U and M U. Now next एक क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में यह पूछा जाता है, C P U computer में कहाँ लगा होता है? जनरली हम लोग कंप्यूटर को जब देखते हैं तो एक बड़ा सा बॉक्स होता है जिसे देख करके हम लोग C P U कहते हैं और उसे ही C P U समझ बैठते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। C P U motherboard में लगा एक छोटा सा चिप होता है, इसीलिए तो इसे माइक्रोचिप भी कहा जाता है। छोटा होता है, दैट्स वाई माइक्रोचिप। यह मदरबोर्ड पर लगा होता है। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग मदरबोर्ड के बारे में ही डील करेंगे, जिसमें C P U भी इंक्लूड होगा, बट वहाँ पर कुछ और डिवाइसेस के बारे में भी हम लोग जानेंगे। फिलहाल इसका आंसर यह है कि C P U motherboard में लगा होता है। अब बारी है कुछ C P U के एग्जाम्पल की। तो एग्जाम्पल्स हैं इंटेल 4004, यह दुनिया का पहला माइक्रोप्रोसेसर कहिए या C P U कहिए या ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर कहिए है, जो इंटेल के द्वारा बनाया गया था। इसके अलावा भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। Intel 8085, Intel 8086, Intel 8088, Intel dual core, Intel core 2 duo, Intel core i3, Intel core i5, Intel core i7 etcetera. कुछ ए एम डीज़ के भी प्रोसेसर आते हैं और भी बहुत सारी कंपनीज़ हैं जो माइक्रो प्रोसेसर्स बनाते हैं। क्योंकि आपके एग्जामिनेशंस में ज़्यादातर क्वेश्चन इंटेल से रिलेटेड रहते हैं, इसीलिए मैंने भी ज़्यादा एग्जाम्पल्स इंटेल से रिलेटेड ही आपको दिए हैं। तो ये था C P U, उसके भाग एंड उसके एग्जाम्पल्स। I hope आप लोग को समझ में आई होगी। नेक्स्ट क्लास में हम लोग कुछ और टॉपिक्स को डील करेंगे। फ़िलहाल इस लेक्चर्स में इतना ही। मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।